नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। 2024 के आम चुनाव के मद्देनजर विपक्ष और सत्ता पक्ष दोनों बाहें चढ़ा रहा है, अखाड़ा सज रहा है। लेकिन विपक्षी एकता की जो मुहिम शुरू हुई थी उससे शुरुआती दौर में ही झटका लगता हुआ सा दिख रहा है। विपक्ष ने जो एक एक करके मुद्दे उठाए, खासतौर से कांग्रेस ने उसकी अगुवाई की, अडानी के मामले पे जेपीसी का गठन हो, savarkar मुद्दे पे rahul gandhi ने वार किया, उन सबसे Sharad Pawar ने किनारा कर लिया। और इतना ही नहीं बल्कि सेल्फ गोल भी किया कि जब सुप्रीम कोर्ट अडानी मुद्दे पे एक्सपर्ट कमेटी गठित कर चुका है तब जेपीसी की जरूरत क्यों। आम आदमी पार्टी जो अभी राष्ट्रीय पार्टी बनी है, उसके प्रमुख अरविंद केजरीवाल लगातार पीएम की डिग्री का विवाद उठा रहे थे। उस पर भी उन्होंने कहा कि ये गैर जरूरी मुद्दा है, ये कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं है। savarkar पर शिवसेना अलग स्टैंड था, उसने कांग्रेस को घेरा, कहा कि साथ घूमे आपके साथ यात्रा में, इसका मतलब ये नहीं कि वीर savarkar के बारे में कुछ भी आप सुनेंगे और हम सुनते रहेंगे। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि इसी झगड़े के बीच में udhav thackeray कल पहुंचे Sharad Pawar के घर, और Sharad Pawar के यहाँ संजय राउत, सुप्रिया सुले दोनों उस मीटिंग में मौजूद थे। इनकी मीटिंग चलती है udhav thackeray और Sharad Pawar की, और इसमें सारे मुद्दे उठाए जाते हैं। यहाँ तक कि शिवसेना और एनसीपी में भी मतभेद है। अजीत पवार कहते हैं कि क्या 2014 और 19 में देश के लोगों ने पीएम की डिग्री देख करके वोट दिया था। बात कीजिए महंगाई की, बात कीजिए रोजगार की, बात कीजिए कानून व्यवस्था की, लेकिन बातें हो रही है कुछ और। Sharad Pawar खुद कह चुके हैं कि डिग्री कोई मुद्दा नहीं है, और उधर udhav thackeray डिग्री का मुद्दा उठा चुके हैं। तो इन सारे मुद्दों को लेकर के जो मतभेद है वो खुल करके अब सामने आने लगे हैं, और ये सवाल उठने लगे हैं कि जब 20 राजनीतिक दलों ने एक बैठक करके तय किया कि हम साझा कार्यक्रम बना करके आगे बढ़ेंगे, फिर Sharad Pawar ने एक के बाद एक तीन मुद्दों पे अलग स्टैंड क्यों लिया? सबसे पहले अडानी मामले में जेपीसी के गठन को लेकर के जो कांग्रेस मुहिम चला रही थी, संसद से लेकर सड़क तक मार्च निकाल रही थी, उसी की हवा निकाल दी। फिर पीएम के फर्जी डिग्री को लेकर के जो आरोप आम आदमी पार्टी लगा रही है उसको भी नकार दिया। तो सवाल विपक्ष के मन में ये उभर रहा है, ये कौंध रहा है कि Sharad Pawar किसके साथ? ऐसा तो नहीं है कि विपक्ष के साथ दिख रहे हैं और मन मस्तिष्क उनका कहीं और है, क्योंकि ये सबको पता है कि पीएम मोदी से उनकी मुलाकात होती रहती है। Sharad Pawar राजनीति को जानते और समझते हैं। इस समय देश में जो नेता दिख रहे हैं अनुभवी, उनमें से वो वरिष्ठतम है। सारे दाव पेच भी उनके आते हैं। सबसे कम उम्र में maharashtra के मुख्यमंत्री बन गए थे, उन्होंने भी पार्टी तोड़ी थी। तोड़ फोड़ से लेकर के जोड़ना भी वो जानते हैं। तो क्या उन्होंने 2024 के हवा का रुख भांप लिया है? क्या तब तक महाविकास अघाड़ी में जो है दरार आ जाएगी, चुनाव से पहले ही ये टूट जाएगी, ये तीनों दल जो मिल करके महाविकास अघाड़ी बनाए हुए हैं, ये अलग-अलग हो जाएंगे। कुछ उसी रास्ते पर मामला जाता हुआ दिख रहा है। हालांकि शरद पवार और उद्धव ठाकरे में से किसी ने भी इस मीटिंग के बाद कोई बयान जारी नहीं किया है, लेकिन शरद पवार और उनके भतीजे अजीत पवार का जो स्टैंड है वो साफ-साफ अलग दिख रहा है। कहा तो ये जा रहा है कि सुप्रिया सुले को लेकर के वो कहीं ना कहीं अपने को फंसा हुआ महसूस कर रहे हैं, लिहाजा वो पीएम मोदी के पाले में अभी फिलहाल अपने बयानों से दिख रहे हैं। एक बात ये भी लग रही है कि अडानी की तरफ से कोई पहल की गई है क्या? बहुत सारी बातें हैं, राजनीति में ऐसी बातें होती रहती हैं। तो महाविकास अघाड़ी किधर जा रहा है, क्या ये टूट के कागार पर है? मतभेद तो बहुत ज़्यादा साफ-साफ दिख ही रहे हैं। इस पे हमारी नज़र रहेगी और आपसे साझा करते रहेंगे। रहिए बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.